नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम बात करेंगे कि सपने में खुद को टूटे हुए मंदिर में जाते हुए देखने का क्या मतलब होता है। क्या ये सपना शुभ होता है या अशुभ होता है, और निकट भविष्य में आपको इस सपने के क्या परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब आते हैं अपने प्रश्न के उत्तर पर। दोस्तों, स्वप्न शास्त्र और स्वप्न विज्ञान के अनुसार अगर आप अपने सपने में किसी टूटे हुए मंदिर में जाते हैं तो ये सपना आपके लिए अच्छा संकेत नहीं माना जाता है। ऐसा सपना आपके किसी कार्य में अवरोध उत्पन्न करने वाला सपना माना जाता है। ऐसा सपना ये बताता है कि आपको कोई बड़ी हानि हो सकती है। ये सपना आपके लिए अशुभ संकेत देता है। सपने में टूटे हुए मंदिर में जाना आपको मानसिक और आर्थिक हानि होने का संकेत देता है। यह हो सकता है कि आप आंतरिक रूप से किसी मुद्दे को लेकर बहुत चिंतित हैं। ये सपना आपके कष्टों में वृद्धि होने की सूचना देता है। आपको अपने आप पर विश्वास करना होगा। आपको अपनी ताकत को पहचानना होगा ताकि आप अपने जीवन को सफल बना सकें। दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी पसंद आए हो तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।